विकास की मम्मी कहीं रस्ता भटक गई है, मिल नहीं रही है बजट तो एक छलावा है लगातार किसानों को छला जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ लुभावने वादे के नाम पर बजट जो पास हुआ है, वो बिलकुल खोखला है उनके पास सिर्फ एक काम है, इस प्रदेश में कैसे धार्मिक तरीके से उन्मात फैलाया जाए और वो वही करता है बाजपा का काम है अकलियतों का बटवारा करना नमस्कार, मैं हूँ है आतबास और आप देख रहे हैं 4PM News Network उत्रप्रदेश का बजट पास हुआ है और जिसमें कहा गया है कि रोजगार दिया गया है यूवाओं को तमाम बेरोजगारी दूर कर दी गई है, महंगाई दूर कर दी गई है और राज्य में जिस तरह से विकास हो रहा है उस पर तमाम बाते कही गई है लोगों के पीछे जान लेते हैं रोजगार सबसे बड़ा मुद्दा है इन दिनों कि मैंने रोजगार दे दिया है, मैंने विकास कर दिया है, उनके पास सिर्फ एक काम है इस प्रदेश में कैसे धार्मिक तरीके से उन्मात फैलाया जाए और वो वही कर रहा है और कोई मोटिव नहीं है, उनका एजेंडा सिर्फ यही है कि आपसी सौहाद बिगारना ना उनके एजेंडे में विकास है, ना उनके एजेंडे में इवाओं को रोजगार है आपका सार आज बजट को किस तरह से देखते हैं उत्य प्रदेश में योगी आदे तनात के द्वारा है। बजट कहा किया है कि हमने युवाओं को रोजगार दिया है। विधाय को खरीट कि सरकार पलट दे रहे हैं अभी दिल्ली में अर्विन किरजीवाल और सब आरोब लगा रहे हैं तो क्या यह आरोब एक मुखमंत्री एक वहां कई मंत्री आतिशी सब लगा रहे तो यह क्या यह बेवुनियाद आरोप है इसमें कुछ तो सच्चाई होगी जा रहा है न रेलवे की आतरा सस्ती की जा रहे है तो कहने को तो इन्हों ने पंद्रालाग भी कहते कहने को तो यह कुछ भी कहते धरातल में कितनी पिछले बजट में तो खिलाओनों का जिक्र था आपके लिए किल खेलने का जिक्र है असे नाराज है यूवाओं के लिए तो इतना कुछ कर दिया रोजगार की बात कर रहे हैं महिंगाई दर कम हो गई है कि रहे के बेरोजगारी कम हो गई है बेरोजगारी कम हो गई है मगर इसनुती रानी के लिए जो 390 के सिलेंडर पे संसत भावन के बाहर बैठती थी एक हजार पे अपने घर पे बैठी है बेरोजगारी खत्म हो गई है जब एक रुपए पिट्रॉल पे बढ़ता था तो पूरी भाजपा पागल हो जाती थी आज सो रुपए पिट्रॉल है भाजपा ख्याल नहीं कर रही है भाजपा का काम है अकलियतों का बटवारा करता है सरकार चलाना उनका काम नहीं है ना उनका कोई मकसद है वो तो के रहे हम पूरे बहुमत से फिर आएंगे तो इबियम है तो इबियम पर वो कुछ भी कर सकते हैं अब वह अला मसला है जिसकी लाटी उसी की भैंस अब भाजपा के पास लाटी है अगर लाटी के दर पर सरकार उसने बिहार में बना ली इससे पहले कितने राजों में बना ली राजिस्तान में भी खेल कर रहे ते हो नहीं पाया खेला तो इनका मकसती यह है किसी शायर ने कहा नहीं है यह सरकार गाय से सुरू हुई थी चाय पर आके अटक गई है विकास की मम्मी कहीं रस्ता भटक गई है मिल नहीं रही है देश को नहीं मिल नहीं है आज क्य अब जो पास हुआ है वो बिलकुल खोखला है इस बजट में कुछ नहीं है अब चुकि इनका आखरी बिजट था इनकी सरकार जाने वाली है लाश्ट इनका बजट है तो इनोंने मीडियम बर्ग के लिए मध्यम बर्ग के लिए इन्होंने कुछ किया नहीं है और वैसे भी मोदी सरकार पिछले 2014 से जब से आई हुई है तब से क्योल जादू ही चला रही है जादू के लाओं कोई काम किया नहीं है क्यों धर्म के नाम पे लोगों को लड़ा रहे हैं जात्यों धर्म के नाम पे अभी इन्होंने यहां की जनता को पूरे देश की जनता को इन्होंने बाटा पहले यह कहते थे कि हम OBC हैं यह दलित हैं यह मानौर्टी हैं यह फला हैं यह धिमाका हैं उसके बाद फिर इन्होंन इनके जुमले हैं खाली जो ये कहते हैं कि अधर्म की राजनीत करते हैं अभी राम मंदिर का आप एक यूवा है और यूवाओं के लिए तो आज का बजट कह रहे हैं हमने यूवाओं के लिए खास तोर पर उस पर ख्याल किया है उनकी नौकरियम के रोजगार की बजट देखा था तो यूवाओं के लिए क्या है आप ही बता दीजिए मैं तो धरातल पर सचाई जानने के लिए नहीं तो आपको भी पता होगा कि यूवाओं के लिए क्या किया है इन्होंने आज तक एक पैसे कही नोकरी निकल रही है कितने सालों में आज पूरा विरोजगार यूवा घूम रहा है उसके बाद इन्होंने लाके अगनी बीर उजना चलाई पान साल की नोकरी लोग नोकरी करतेई 24 साल पे नोकरी पाते थे 30 साल पे रिटायर होते थे पान साल में आब नोकरी देखर के कौन से यूवाओं का भला कर रहे है पां साल बाद रुठ़ हो ज क्या है अपनी मनमानी है हमने रोजगार और शिक्षा और सब सब तमाम बाते करेंगे स्वास विवस्था हो चाहे कुछ भी हो सब बड़ा अच्छे चल रहे हैं जब देश आजाद हुआ था उस वक्त देश के पास कुछ नहीं था आई आई टी आई एम प्रूजीने एक तैने सब बड़ा उस्या वाइन शक्षा और सूराष तूरच्छा फृरी होनी चाहिए और हमेशा से बादा करते एक मुझदूरों किसानों के काम जब मजदूर किसान के जेव में पैसा रहى कामा तब ह यात्रा करेगा न हुआऊ कई उसके बाफ शमने पास में इसब्सक्राइब करेगा पहले मुझदूर को आप से रूपए सोब दस परसंट सस्ता कर देंगे गाड़ी हमारे किस काम की हमें तो पब्लिक कर्मेंसेज की जरूरत है हमने इतनी रखंब बढ़ा दिये सेलरी बढ़ा दी है और जो कमाई है वो बढ़ा दी है इसलिए मैं किसकी बढ़ी है आप बताएए कि कोई नोकरी है ह 30,000 तनखा पाता था उसको 12,000 रुपए दिये जा रहे है ठीकेदार को 30,000 रुपए ये पूरे पूजी बात के समर्थन में सरकार कड़ी है इसका जनता से गरीब से कोई लेना देना है उनके कहने से कहा होगा वो तो कह रहे हैं कि हम पंथ निर्पेक्ष हैं और है कि कहीं की विकास की बात किये जा रहे हूं कोई विकास की बात नहीं आज ए मंदिर बनेगा और मैरते मजिद से किशी स्वाहिशह पड्स क्या और आगे वी बनवा करके आप अमबानी को बेचिए अडानी को बेचिए बड़े-बड़े पूजी पतियों को बेचिए आज सब हवाई अड़े बच बिख चुके हैं और एक मंतरी भी है बिना बिना जहाज का मंतरी एक जहाज नहीं है एरलाइन्स बिख गई है और मंतरी सीविल एवेश रोजगार की बात कर रहे हैं जहां पर आप देखिए जो सरकार में बनाई गई थी नौजवानों के लिए जो एक पेंशन का सिस्टम बनाए गया था तो पेंशन तो यह दे नहीं रहे हैं तो कहते हैं कि अग्निवीर मनिये चार साल में जो नोगरी करके आप छोड़ दीज तो बच्चे को कुछ पढ़ाता है कि बढ़ा होने के बाइब कहते हैं पकड़ाई तलना है तो है कहां कुछ आप कहते हैं रोजगार कर लिए लोन ले लिए करजें हो जाई आज हमारा प्रतिवेक्ति आए कि आए जो बच्चा पैदा नहीं हो रहा है उसके उपर दो लाग के उपर कर जो गया हमारा जे देश ज इंदर करजा बड़ा है 155 लाग करूण का वो कहां पैसा गया क्या हो जबकि आतुज रिटन हो रहा है मुझे लगता है किसी महीने भी जो है एक लाग पचा एक लाग करूण से कंभी भी किसी महीने इधर पिछले दो सालों से नहीं आ रहा है तो पैसा जा कहारा इस पर इसे रोजगार नहीं मिलेगा तो यह कहीं न कहीं दूसरी रुप में जाएगा तमाम चीना जब यहां बढ़ेंगी मार काड बढ़ेगा लोग पाई कोग जीना है तो पैसे की जरूफ और अगर रोजगार नहीं पहूश्थानी तो युवाक कही अइसान हो किसी दूसरी र रहे थे और इसी तरह लोगों से बात करती रहेंगे और सच्चा ही आप तक पहुंचाती रहेंगे क्यामरे परिशन सत्य नारायन के साथ मैं है अतब बास फो प्यम नियूज नैट्वर्ग